वेल, अगर दोस्तों आपका कोई भी Purana Sim है जिसे कि दोस्तों बंद कर दिया जा चुका है या फिर आप बोल सकते हो उसे दोस्तों डीएक्टिवेट कर दिया जा, जा चुका है। आ, वैसे तो आपका कोई भी कंपनी का सिम हो सकता है दोस्तों, एयरटेल हो सकता है, वोडाफोन हो सकता है, जियो हो सकता है, वी आई हो सकता है, इस तरह के जो भी कंपनियाँ होते हैं इसमें से दोस्तों कोई भी कंपनी का आपका सिम दोस्तों हो सकता है। वैसे अगर बात करें रीजन्स की तो रीजन एक दो मेन रीजन्स, एक दो मेन फैक्टर्स हैं जिस कारण से दोस्तों आपका सिम को डीएक्टिवेट कर दिया जाता है दोस्तों, बंद कर दिया जाता है। वो रीजन भी दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। एंड साथ ही साथ अगर दोस्तों इसी इसी सब रीजंस में से किसी रीजंस के कारण दोस्तों आपका जो सिम अगर बंद हो चुका है then अब आप क्या कर सकते हो एंड किस तरह से उसे उस सिम को दोस्तों आप फिर से एक्टिवेट करा सकते हो, ये सारा चीज़ दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। सो अगर इस वीडियो को आप एंड तक देख लेते हो तो आपका जो भी प्रॉब्लम है दोस्तों उसका दोस्तों आपको सॉल्यूशन बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। सो दोस्तों आप वीडियो को बिल्कुल से भी मिस मत करना। सो आप चले करते हैं दोस्तों वीडियो को फटाक से स्टार्ट। सो, अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे कुछ फैक्टर्स की बात कर लेते हैं, रीजंस की बात कर लेते हैं जिस कारण से दोस्तों आपके सिम को बंद कर दिया जाता है। तो सबसे पहला जो एक रीजन है एंड जो मेन रीजन है वो रीजन ये होता है कि दोस्तों अगर आप लास्ट 90 डेज से, जी हाँ दोस्तों, अगर तीन महीने से दोस्तों अगर आपने अपने सिम में ना ही रिचार्ज कराया है, ना ही उस सिम के साथ आप कोई एक्टिविटी करते हो, लाइक ना ही किसी को मैसेज करते हो, ना ही कॉल करते हो, ना ही दोस्तों उस सिम के साथ आप इंटरनेट यूज करते हो, तो ये ट्राई के अकॉर्डिंग अगर नब्बे लास्ट नब्बे दिन तक अगर आप किसी सिम को यूज नहीं करते हो, ना ही उसमें आप रिचार्ज करते हो, तो उस सिम को दोस्तों डीएक्टिवेट कर दिया जाता है, उस सिम को दोस्तों यहाँ पे बंद कर दिया जाता है। तो एक मेन रीजन ये है। एंड एक रीजन ये भी हो सकता है दोस्तों अगर आपका फ़ोन चोरी हो गया एंड उस फ़ोन के साथ आपका सिम वगैरह भी चोरी हो चुका है तो उस कारण से आपने अपने सिम को डीएक्टिवेट कराया, तो ये भी एक रीजन है दोस्तों आपके सिम को डीएक्टिवेट होने का। तो ये दोनों जो मेन रीजंस होते हैं दोस्तों आपका सिम का दोस्तों बंद कर देने का, आपके सिम को दोस्तों डीएक्टिवेट कर देने का। तो सपोज that कि इसी दोनों रीजंस के कारण दोस्तों अगर आपका सिम बंद हो चुका है, वो डीएक्टिवेट हो चुका है, सो अब हम क्या कर सकते हैं एंड किस तरह से उस सिम को हम दोस्तों फिर से एक्टिवेट करा सकते हैं एंड फिर से उस सिम को दोस्तों हम यूज कर सकते हैं। तो उसका बहुत ज़्यादा एक सिंपल प्रोसेस है दोस्तों। सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, आपको एक फ़ोन लेना है एंड जो भी नंबर आपका दोस्तों बंद हो चुका है, जो कि दोस्तों अभी डीएक्टिवेट हो चुका है, जो Purana नंबर, तो उस नंबर पे आपको डायल करना है। तो डायल करके आपको चेक क्या करना है दोस्तों, आप जैसे ही डायल करते हो तो आपको ये चेक करना है कि वो किसी को कॉल लग रहा है, जो नंबर आप डायल कर रहे हो तो किसी को कॉल लग रहा है या फिर नहीं। अगर दोस्तों कॉल लग जाता है तो इसका मतलब होता है कि दोस्तों वो जो आपका Purana नंबर है वो आपके आईडी के साथ डिसलिंक हो चुका है एंड किसी और को वो नंबर अलॉट कर दिया गया है। तो अगर ये कंडीशन आती है, किसी को अगर दोस्तों कॉल लग जाती है तो वहां पे मेजोरिटी ऑफ चांसेस की मान लो आप 100% चांस है कि आपका जो सिम बंद हो चुका था वो दोस्तों अब आपको वापस नहीं मिलने वाला। एंड अगर आप कॉल करते हो एंड किसी को कॉल नहीं लगता है एंड नंबर को गलत बताता है, जो नंबर आप डायल करते हो, जो आपका नंबर था जो बंद हो गया, अगर आप उस नंबर पे कॉल करते हो तो वहाँ पे बोलता है कि ये नंबर एग्जिस्ट नहीं है, सही नंबर नहीं है। अगर इस तरह का कुछ चीज़ बोलता है एंड कॉल नहीं लगता है तो वहाँ पे दोस्तों मेजोरिटी ऑफ चांसेस बन जाती है कि आपका जो सिम है वो आपको वापस मिल जाएगा। सो सपोज that आपने कॉल किया एंड किसी को कॉल नहीं लगा, तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको ये फाइंड आउट करना है कि आपके लोकल में दोस्तों जिस भी कंपनी का आप सिम यूज़ कर रहे हो, चाहे एयरटेल हो सकता है, वोडा हो सकता है, सपोज that आप जियो का सिम यूज़ कर रहे थे एंड वो डीएक्टिवेट हो चुका है, तो सब बगल में दोस्तों आपको जियो का स्टोर ढूंढना है, जियो का केयर ढूंढना है एंड वहाँ पे आपको जाना है एंड आपका जो भी प्रॉब्लम है जिस कारण से दोस्तों आपका सिम बंद हो चुका है, चाहे हो सकता है दोस्तों कि आप 90 डेज से उसमें रिचार्ज नहीं कराए होगे, ना ही उस पर कॉल मैसेज इस तरह का कोई भी एक्टिविटी आप उस सिम के साथ नहीं किए होगे तो उस कारण से बंद है, तो वो रीजन्स आप बता सकते हो, या फिर जो भी आपका रीजन्स है जिस कारण से बंद हुआ है तो वो चीज़ आप बता सकते हो। एंड वहाँ पे आपको करना क्या है, जो भी आईडी प्रूफ के साथ आपने उस सिम को बाय किया था, पुराने सिम को बाय किया, उस आईडी प्रूफ को आपको साथ ले जाना है एंड वो उनको जैसे ही दोगे तो आपको वो चेक करेंगे, अगर वो अवेलेबल होगा नंबर तो आपके आईडी के साथ दोस्तों फिर से उसे लिंक कर दिया जाएगा। एंड एक बात और, अगर आपको दोस्तों ये नहीं याद है कि किस आईडी प्रूफ के साथ आपने उस सिम को बाय किया, तो फिर भी कोई टेंशन की बात नहीं है, आप वहाँ जाओगे एंड प्रॉब्लम्स बताओगे तो वो, वो आपके नए आईडी प्रूफ के साथ अगर वो नंबर अवेलेबल होगा then दोस्तों आपके नए आईडी प्रूफ के साथ वो सेम नंबर आपको दोस्तों मिल जाएगा। बट दोस्तों एक चीज़ मैं आपको अवेयर भी करना चाहूँगा दोस्तों, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ये हर शॉप में आपको सेम चीज़ देखने को मिलेगा, बट आपको अवेयर करना जरूरी है, क्या कि मेरे साथ दोस्तों ये इंसिडेंट हो चुका है, तो इसीलिए मैं चाहता हूँ दोस्तों आप प्लीज़ इस चीज़ को अच्छी तरह से आप समझ लो। जब भी दोस्तों आप सिम को रीएक्टिवेट कराने जाओगे तो वहाँ पे आपके साथ दोस्तों एक स्कैम कर सकते हैं एंड स्कैम करके दोस्तों झूठ फूस के दोस्तों आपसे कुछ ना कुछ वहाँ से पैसा आपसे ले लेंगे, आपसे कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसा ले लेंगे, हज़ार रुपये दो हज़ार रुपये झूठ फूस का दोस्तों यहाँ, जबकि आप अगर उस सिम को एक्टिवेट कराने जाओ तो वहाँ पे बिल्कुल से जीरो चार्ज है दोस्तों, आपसे एक भी रुपया नहीं लिया जाएगा। बट आपको कुछ से कुछ बोल के वीपीएन वगैरह दे के दोस्तों आपको वहाँ पे एक हज़ार दो हज़ार रुपये इस तरह से आपसे दोस्तों वहाँ पे ठगा जा सकता है। सो वहाँ पे ऊपर में दोस्तों मैं आपको एक वीडियो सजेस्ट कर रहा हूँ, तो सिम को रीएक्टिवेट कराने जाने से पहले दोस्तों प्लीज़ आप इस वीडियो को एक बार देख लेना, इस चीज़ से अवेयर रहो। मैं ऐसा नहीं करता हूँ, कहता हूँ कि दोस्तों हर दुकानदार जो हर वहाँ पे केयर वाले होते हैं वो गलत ही होते हैं, बट कुछ ना कुछ दोस्तों ऐसे मिल जाते हैं। तो इससे पहले ही दोस्तों अगर आपके साथ ये हो तो इससे पहले ही दोस्तों आप अवेयर हो जाओ। सो प्लीज़ इस पे जाओ, देखो क्या स्कैम है आप किस तरह से इस स्कैम से दोस्तों बच सकते हो। तो I hope कि दोस्तों आप आपका जो भी प्रॉब्लम था सिम को किस तरह से एक्टिवेट कराया जा सकता है, इस चीज़ का जो भी आपका प्रॉब्लम था ये चीज़ जानना था आपको, तो आप लोगों ने दोस्तों जान लिया होगा। एंड साथ ही साथ दोस्तों अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे होगी किसी तरह से दोस्तों इस वीडियो ने आपको दोस्तों इंफॉर्मेशन दी होगी तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक तो करना बिल्कुल से भी मत भूलना। एंड साथ ही साथ दोस्तों अगर फ्यूचर में आप इसी तरह के और भी यूजफुल एंड हेल्पफुल कंटेंट इस चैनल पर देखना चाहते हो तो दोस्तों ये जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन आपको देखने को मिल रहा है इसे तो दबाना आप दोस्तों बिल्कुल से भी मत भूलना। तो दोस्तों एंड साथ ही अगर आपके मन में कोई सवाल है तो प्लीज़ दोस्तों आप नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो एंड श्योरली मैं दोस्तों उसका आंसर दूंगा। एंड अगर हो सके तो मैं उस प्रॉब्लम का दोस्तों वीडियो बना के सॉल्यूशन आपको दे दूँ। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद। इस तरह के वीडियो के साथ दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।